नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों शास्त्रों में ऐसा माना जाता है कि अगर किसी व्यक्ति को अपने अंदर आध्यात्मिक ताकत का उद्य करना है तो भृष्प्रति देव की पूजा करे ब्रस्पति देव की पूजा करने वाले वैक्ति को विद्या, बुद्धी, सुख और स्वभाग्य की प्राप्ति होती है और देव गुरु ब्रस्पति को गुरुवार का दिन समर्पित है अर्थार्थ गुरुवार के दिन कुछ विशेश कार्य करने से आप गुरु भरस्पती को जल्दी खुश कर सकते हैं दोस्तों आज हम आपको हल्दी के कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिनको गुरुवार के दिन करके आप अपने जीवन के सभी कस्टों का समाधान कर सकते हैं तो आईए जानते हैं अगर आप पैसो की कमी से परेशान हैं तो गुरुवार की दिन जल कुम्बी और पांच हल्दी की गाट को पीले कपड़े में लपेट कर अपनी तिजोरी में रख लें ऐसा करने से आपके धन में काफी बढ़ोत्री होगी अगर परिवार में किसी के विवा में बादा आ रही है तो भृस्पती देव के समक्स घी का दीपक जलाएं इसके पश्चात हल्दी का तिलक लगाकर पीले, फूल और केसर से बने मिठाई अरपित करें भोग लगाने के बाद ओम, हेम, क्लीम, ब्रस्पते, नमह, मंतर का जाप करें इस मंतर का जाप आप हल्दी की गाड़ से बनी हुई माला से करेंगे तो ये और भी उत्तम होगा अगर किसी कन्या के विवा में कोई दिक्कत आ रही है तो उसे शुकल पक्स में पढ़ने वाले ग्यारा गुरुवार तक पाने में थोड़ी सी हल्दी मिला कस्नान करना चाहिए इससे विवा के बहुत जल्दी योग बनते है तो उमीद है दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी हमारा आपसे निवेदन है अगर जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद